दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Bollywood actor Salman Khan को लेकर अभी अभी mumbai highcourt की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। salman khan को एक बार फिर से एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। आपको बता दूं कि बॉलीवुड एक्टर salman khan को लेकर जो अभी एक अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि, कि एक एनआरआई दंपति थी जो कि काफ़ी टाइम पहले इंडिया में आई थी। इंडिया में आने के बाद उन्होंने लमसम 28 लाख रुपए की एक प्रॉपर्टी खरीदी थी 1996 में, और ये जो प्रॉपर्टी थी उनकी वो salman khan का जहां आज फार्म हाउस है उसके जस्ट बगल में था। वहां पर इन्होंने वो प्रॉपर्टी जो है खरीद ली 27 से 28 लाख रुपए में। उसके बाद वहां पर इनका जाना आना हमेशा लगा रहता था। salman khan वहां पर उनके उनका भी फार्म हाउस था, लेकिन उससे पहले कभी भी salman khan ने इस पर जो है रोक टोक नहीं की थी। लेकिन इन्हीं सब चीज़ों के बीच में केतन कक्कड़ जो हैं, जिन्होंने ये प्रॉपर्टी खरीदी थी 1996 में, वो जो है अपनी प्रॉपर्टी पर एक बंगला बनाने के लिए जब वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर जो है salman khan ने, इनके द्वारा आरोप लगाया गया, गया है कि salman khan ने जो है वहाँ पर एक गेट लगा लिया है, फार्म हाउस के जस्ट बगल में एक गेट लगा लिया है, जिसकी वजह से ये जो है अपनी प्रॉपर्टी में घुस भी नहीं सकते। यही नहीं, उनके द्वारा ये भी दावा किया गया कि salman khan के फार्म हाउस में उनके घोड़ों के लिए जो भी अस्तबल बनाए गए हैं सब जगहों पे इलेक्ट्रिसिटी का जो है आराम से सप्लाई दिया जा रहा है, लेकिन जहां पे उनके द्वारा प्रॉपर्टी बनाई गई है वहां पर कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का भी सप्लाई नहीं दिया गया है, ना भी ना ही करने दिया जा रहा है। जिसको लेकर इन्होंने सोशल मीडिया पे सवाल उठाए थे और salman khan के ऊपर एक के बाद एक जो है कई बड़े आरोप लगाए थे, जिसको देखते हुए salman khan ने mumbai highcourt में इनके खिलाफ में यानी कि केतन कक्कड़ के खिलाफ में एक मानहानि का केस दर्ज करा दिया था। salman khan के द्वारा बोला गया था कि केतन कक्कड़ जो है उनके खिलाफ में यानी salman khan के खिलाफ में उन्होंने जो जो चीज़ें सोशल मीडिया पे शेयर की है उसको डिलीट करें। साथ में उन्होंने जो salman khan के खिलाफ में बोला है उसको डिलीट करें, क्योंकि वो जो भी बातें salman khan को लेकर बोल रहे हैं वो पूरी तरह से गलत है। वो जानबूझ के salman khan की इमेज को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। अब जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि कल जो है इस केस में mumbai highcourt में सुनवाई हुई, जहां पर mumbai highcourt के जज ने सुनवाई करते हुए जो salman khan हैं उनको कोई भी राहत देने से मना कर दिया है। कोर्ट के द्वारा सीधा-सीधा बोला गया है कि अभी जो है हम salman khan को कोई भी राहत नहीं दे सकते और उनके इस केस को अभी जो है स्थगित कर दिया है। साथ में ही कोर्ट के द्वारा जो केतन कक्कड़ हैं इनको बोला गया है कि ये जो है अपनी तरफ से हलफनामा दाखिल करें, इसमें जो है अपनी तरफ से जवाब पेश करें जो कि salman khan के द्वारा इनके ऊपर आरोप लगाए गए हैं।
बाय the way, जो केतन कक्कड़ हैं उनके द्वारा बोला गया है कि वो जो है कुछ कुछ दिनों के लिए टाइम चाहते हैं, जिसके बाद इस केस को जो है 21 जनवरी के लिए फिक्स किया गया है कि अब जो है 21 जनवरी को इस केस पर सुनवाई होगी और उसके बाद ही कंफर्म होगा कि salman khan को कोई राहत इसमें दी जाती है या नहीं दी जाती है। अभी तो केत, केतन कक्कड़ जो हैं वो अपनी तरफ से अपना हलफनामा दाखिल करेंगे और अपनी तरफ से जो भी सबूत उनके पास में है वो जो है कोर्ट में पेश करेंगे। उसी हिसाब से जो कोर्ट के जज हैं वो अपना फैसला लेंगे और उन्हीं उसी के हिसाब से कार्रवाई की जाएगी। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।